नमस्ते। आज मैं आपके साथ मेरा night time hair care routine share करने वाली हूँ। मेरा हेयर का लेंथ है ऑलमोस्ट थर्टी इंचेस, उससे ज़्यादा ही होगा थोड़ा सा। और मेरे हेयर एक्चुअली पहले बहुत ज़्यादा ड्राई थे, मतलब उसका जो लेंथ था वो बहुत ज़्यादा ड्राई था, पर मेरा जो स्कैल्प था वो एक्चुअली ऑयली था और उसमें बहुत ज़्यादा डैंड्रफ्स का प्रॉब्लम था। पर अभी वो काफ़ी अच्छा हो गया है, आप देख सकते हैं बहुत shiny हो गया है। तो मैं अपनी रूट्स में अभी ये यूज़ करना स्टार्ट की हूँ। ये है मिनिमलिस्ट का हेयर ग्रोथ एक्टिव्स 18% और मेरा इसके साथ अभी तीन ही हफ्ता हुआ है, थ्री वीक्स हुआ है। सो, मैं अभी इसके रिव्यू देने के पोजीशन पे नहीं हूँ। उन्होंने बोला है एटलीस्ट आपको आठ हफ्ते ट्राई करना है, एट वीक्स ट्राई करने के बाद आप बता सकते हो। पर हाँ, थोड़ा सा मैं बोल सकती हूँ शायद ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट मेरा हेयर फॉल का मतलब हेयर फॉल रिड्यूस हुआ है, उससे ज़्यादा नहीं। ये उतना मिरेकल प्रोडक्ट तो नहीं लग रहा है मुझे। मैं एक पूरा फुल ये ड्रॉपर का मैं एक ड्रॉपर लेती हूँ और उसको डायरेक्टली स्कैल्प पे अप्लाई करती हूँ। जहाँ जहाँ मुझे ऐसा लगता है कि मतलब आ, मेरा उस जगह पे हेयर का थिकनेस थोड़ा कम है, उसी जगह पे मैं अप्लाई करती हूँ एकदम डायरेक्टली स्कैल्प पे। उस तरह से मैं स्कैल्प में आ, एकदम डायरेक्टली ड्रॉपर को लगाती हूँ, फिर पुश करती हूँ। तो इसी तरह से मैं स्कैल्प में डायरेक्टली अप्लाई करती हूँ और उसके बाद मसाज करती हूँ एक मिनट के लिए। ऑल्दो ये मेरे हेयर को ना बहुत ज़्यादा ऑयली बना रहा है, मतलब इसको लगाने के बाद आपको लगेगा कि हेयर बहुत ऑयली है। और वैसे भी ये बहुत ज़्यादा छोटा है, मतलब थर्टी एम एल का है और आपके लिए हार्डली एक बॉटल एक मंथ लास्ट करेगा। और उसके ऊपर प्राइस आठ सौ रुपये के आसपास है, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ये प्राइसी लगा। उसके बाद ये मेरा फेवरेट wooden comb है। मैं इसको आई थिंक दो तीन साल पहले ख़रीदी थी, फिलोनी ऐसा कुछ ब्रांड का था ये, बहुत ही अच्छा है। शायद आपको नायका या फिर अमेज़ॉन में मिल जाएगा। सिमिलर प्रोडक्ट अगर मुझे वो नहीं मिला मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये जो wooden comb है ना, अगर आप कोई भी सीरम या फिर ऑयल अपने स्कैल्प में यूज़ किए हो, उसके बाद wooden comb या फिर वुडन ब्रश यूज़ करने से क्या होता है ना, वो इवनली आपके पूरे हेयर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। पर एज वुडन ब्रश ना काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो मैं ये wooden comb यूज़ करती हूँ। आप देख सकते हैं कितना ऑयली लग रहा है। आज ही मैंने हेयर वॉश किया था। तो ये मुझे इस प्रोडक्ट का, मिनिमलिस्ट प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा ड्रॉबैक लग रहा है। एक तो बहुत प्राइसी है, दूसरा ये काफ़ी आपको हेयर को ऑयली बना देता है। मैं अपने हेयर को हमेशा मतलब नीचे से कोम करना स्टार्ट करती हूँ और ग्रेजुअली अपने रूट्स तक जाती हूँ। मैं मम्मी को देखी हूँ, मम्मी रूट्स से स्टार्ट करती है हमेशा। मैंने मम्मी को यही बचपन से देखी हूँ। और उनका ना ऐसा है कि मतलब जो हेयर का एकदम ऊपर के हिस्सा में चोटी काफ़ी मोटा होता है और लेंथ में बहुत ही पतला, बहुत पतला होता है। तो ये मत कीजिएगा क्योंकि हेयर का ब्रेकेज होता है। और हेयर सीरम के लिए ये मैं Ogx का Moroccan argan extra penetrating oil serum type of है, ऑयल एक्चुअली है, वो मैं यूज़ कर रही हूँ। ये काफ़ी एक्सपेंसिव है, आठ सौ रुपये के आसपास इसका प्राइस है। मैं इसका बस दो ड्रॉप लेती हूँ, मैं एक महीने से यूज़ कर रही हूँ, अभी भी थोड़ा सा ही मतलब कम हुआ है। I think ये वाला प्रोडक्ट मेरे लिए एक साल लास्ट कर जाएगा, मैं बस दो ड्रॉप यूज़ करती हूँ। और उसके बाद मैं उसको अपने दोनों हाथों में अच्छी तरह से ले लेती हूँ रब करके, और फिर अपने जो हेयर का लेंथ है, उसका जो एंड्स है, पहले वहाँ पे लगाती हूँ। ज़्यादा सीरम लगाने से हेयर चिपचिपा हो जाता है तो मैं वो नहीं करती। मैं बस अपने ड्राई जो एंड्स है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए थोड़ा, और अपना जो फ्रिजीनेस है हेयर का उसको टेम डाउन करने के लिए ये थोड़ा सा ही सीरम यूज़ करती हूँ, ज़्यादा नहीं यूज़ करती, क्योंकि सीरम में जनरली कभी-कभी अगर नॉन वोलाटाइल सिलिकॉन्स होता है तो वो हेयर में बिल्डअप्स कॉज कर सकता है। उसके बाद ये मेरा Tangle Teezer का hair brush है, ये silicon hair brush है, तो मैं ये नया खरीदी हूँ। ये भी काफ़ी प्राइसी है, फोर्टीन हंड्रेड के पास इसका प्राइस है। ऑल्दो इससे ना काफ़ी अच्छा हेड मसाज भी हो जाता है, that's why I like it. और उसीलिए मैं एकदम एंड में इससे कोम करती हूँ एक मिनट के आसपास, उससे ना बहुत ही अच्छा एक हेड मसाज हो जाता है। और आपको शाइन दिख रहा है मेरे हेयर में, बस that's it. मतलब आपको ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप ख़रीदना चाहते हो एक ही अच्छा प्रोडक्ट आप ख़रीदिए, उसको ही आप कंसिस्टेंटली यूज़ कीजिए, थोड़ा सा ही लगेगा आपको। हर मतलब हेयर केयर एक मैराथन है, एक स्प्रिंट नहीं है। तो आपको हेयर केयर के लिए आपको बहुत ही पेशेंस रखना पड़ेगा। और मैं हमेशा रात को कोशिश करती हूँ चोटी बनाना या फिर ऊपर मैं अपने सारे हेयर को लेके एक बन बना लेती हूँ। जनरली मैं चोटी बनाती हूँ, इसीलिए मेरे हेयर बहुत ही जल्दी लंबा होते हैं। एक्चुअली ये मुझे मम्मी से पता चला है, मम्मी भी यही करती है। तो मैं एक अच्छा सा मीडियम टाइट, बहुत टाइट नहीं, मीडियमली टाइट, बहुत लूज़ भी नहीं। उससे क्या होता है ना कि आपका बाकी जो हेयर है ना वो निकल के आता है जब आप सोते हो टॉसिंग एंड टर्निंग की वजह से, उससे आपका हेयर में बहुत ज़्यादा स्प्लिटेंस के चांसेस होते हैं। तो आप मीडियम टाइटली अपने हेयर को काफ़ी अच्छे से एक चोटी बना लीजिएगा, ब्रेड बना लीजिएगा। और उसके बाद मैं आपको एक सीक्रेट टिप बताने वाली हूँ। एक्चुअली अगर आप बंगाली हो तो शायद आपको भी ये पता होगा, मेरी मम्मी लोग बचपन से यही चीज़ें करती है। वो है कि अपने जो हेयर का मतलब आप एक चोटी बनाए हो, उसका जो एंड्स होगा चोटी का, उसको आपको ऐसे रोल करना है, रोल करना है, रोल करते करते आपको फोल्ड करना है। तो ये छोटा होते आएगा ऐसे।
आप अपने कंधे के लेंथ पे इसको यहाँ तक रोल कीजिए और उसके बाद एक अच्छा सा हेयर टाई की मदद से वो जो प्लास्टिक वाला जो जिसे हम गार्डर बोलते हैं, वो इलास्टिक होता है, उसको मत यूज़ कीजिए। कोई अच्छा हेयर टाई यूज़ कीजिए और उससे अपने हेयर को ऐसे सिक्योर कर लीजिए। इसीलिए मेरे हेयर में स्प्लिट एंड्स बहुत कम है। उसके बाद और एक टिप है, ये मैं अमेज़ोन से रिसेंटली ख़रीदी हूँ। सिल्क का pillowcase ख़रीदने का बजट मेरे पास नहीं है ऑनेस्टली गाइज, सो मैंने वो वाला अमेज़ोन से ख़रीदा है, फ़िलहाल यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं अपने बेबी हेयर्स को फेस में आने से रोकने के लिए ऐसा बॉबी पिन्स लगाती हूँ। ये बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है, क्योंकि टाइट वाला बॉबी पिन से क्या होगा ना कि आपका हेयर टूट सकता है, उसका ब्रेकेज हो सकता है। तो that's it guys, that's my I think seven to ten minutes routine. तो bye bye, love you all.